भाई इन लोग को वही सिखा रहो हूं है कि web development start कैसे करें अगर इनको कुछ आता नहीं है और इनको सीखना है web development तो वही चीज में इनको बताने वाला हूं इस वीडियो में इस वीडियो में discuss करेंगे कि how to start a web development वीडियो को मेरे भाई पूरा देखना पहली चीज में पता देता हूं web development means लोगों की online दुकान बनाना या business बनाना जिस तरह लोगों के पास offline दुकान है offline रासन की दुकान है clinic है salon है यह सारी चीजे offline है उसी तरह एक web developer online लोगों की दुकान बनाता है business बनाता है तो यह है web development अब बात यह है कि कोन इस web development को सीख सकते है और कोन नहीं सीखने को हर कोई सीख सकते, अगर आप arts के बंदे हो, आपने commerce कर रखा है, become कर रखा है, फिर भी आप web development सीख सकते हो, बस आपका interest होना चीए मेरे भाई उसमें, क्योंकि मेरे भाई आज का जो time हो ऐसा चल रहे कि कोई आपको पास में बैटके यह नहीं सीखाएगा, कि हाँ ब इस वीडियो का playlist आपको आई बटन में मिल जाएगा, तो वीडियो जरूर देख लेना, इस वीडियो में हम discuss कर लेंगी, अगर आप completely fresher हो, आपको कुछ नहीं पता है web development के बारे में, मैं मान लेता हूँ कि आपको कुछ भी नहीं पता है, हाँ कुछ लोग होंगे जिनको प आपको पता है क्या web development क्या है, और इसमें किस तरह से आपको survive करना है आने वाले सालों में, तो यह चीजे पहले आपको अपने mind में रखनी है, तब ही इस चीज को आपको start करना है, तो web development की कुछ pillars है, जिसमें पहला pillar है, वो है HTML, HTML is a hypertext markup language, मैं आपको full form नहीं बता रहो, मै बता रहो कि hypertext markup language, जो कि एक website का skeleton build करने में हमको help करता है on the browser, तो अगर आप web development सीखना चाहरे हो, तो सबसे पहले आपको अपना HTML strong करना होगा, HTML strong करोगे, उसके बाद आप move forward करो, दूसरे pillar की तरफ वो है CSS, HTML, CSS, जब आपके पकड़ में आ जाएंगे, एक तम मजबूत हो जाएंगे, तो आप एक static website खड़ी कर सकते हो, अभी आपने static website खड़ी कर दी, बट इस static website के अंदर कुछ functionality एड़ करनी पड़ेगी, उस website को थोड़ा attractive बनाना होगा, dynamic बनाना होगा, ताकि button पे click करने पे कुछ और create हो, उस button पे click करने पे कुछ और create हो, तो उसकी मदद के ल जाएंगे, तो javascript के अंदर भी एक library आती है jQuery, जो कि आपका javascript के code को बहुत कम कर देती है, अगर आप javascript के अंदर कोई id select करते हो, तो आपको लिखना पड़ता है document.getElementById, उस id का नाम, तो इतनी बड़ी line को jQuery क्या करता है, एक dollar रहेगा, उसके अंदर आपको id डालन करोगे, तो यह हो गया static website, यानि कि आप एक frontend developer बन चुके हो, लेकिन हम बात कर रहे हैं web development की, web development के अंदर frontend plus backend दोनों आ जाते हैं, तो frontend आपने कर लिया, अब बात आती है backend की, तो backend start करने के लिए आपको दूसरी language पे swift होने की कोई ज़रत नहीं है, आप javascript की मदद से ए the help of node.js, node.js एक अलग से कोई language नहीं है, यह एक runtime environment है, जो कि javascript ही use करता है, तो अगर आपने javascript कर ली, तो आप node.js अराम से कर लोगी, क्योंकि उसके अंदर सारा code javascript का यह कोई अलग language नहीं है, पूरी आपको javascript ही उसके अंदर लिखनी है, और जो भी code आप node.js के आपने front end और back end दोनों कर लिया, अब आप बन चुके हो एक web development, बात यह आ रही कि भाई आपने हमें बता तु दिया कि यह पढ़ लो, यह पढ़ लो, बस इसमें time कितना लगेगा, देखिए भाई, हर बंदे का अलग-अलग learning speed होता है, अगर मैं मेरी बात करूं, तो मैं इ चीज क्या है, तो हर एक बंदे की अलग-अलग thinking capacity है, learning speed अलग-अलग है, तो आप अपने हिसाब से सारी चीज़े manage करो, कि मुझे इतने दिन में HTML सीखना है, इतने दिन में CSS सीखना है, इतने दिन में JavaScript, JQuery, and back end के अंदर Node.js में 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 को इतना time लगाना है, सारी चीज़े क तो आप एक paper पे note down करो, और सब के आगे time out लगाओ, कि मुझे इतने दिन में ये चीज complete करनी है, मतलब करनी है, जब ये आपके completely हो जाए, फिर आप switch मारो एक project के अंदर, क्योंकि कितना भी आप सीख लो, कितना भी आप swimming के बारे में सीख लो, कि swimming हम इस तरह से तेरते हैं, हाथ उपर से ऐसे से डालते हैं, पेर को ऐसे से मारते हैं, लेकिन जब आप actual में swimming करने जाते हो, तो आप डूब जाते हो, आपके नाक में पानी चला जाते हैं, तो पढ़ना अलग है कि swimming कैसे करते हो, और actual में swimming करना वो अलग चीज है, तो जब तक आप practically किसी चीज को नही help of projects बनागे, अब projects कोन से बनाएं, तो project related में next video आपको लेके आजाओंगा, तो उस video में कुछ ऐसे important projects बता दूँगा, चुकि आपको interview के time पे job लेने जब आप जाओगे, तो उसमें भी आपको help मिलेगी, तो इस video में इतना ही रखते हैं, इतना आप करिए पहले, और अगर कोई doubt आ रहा है, कोई difficulties आ रही है, तो नीचे comment box है, तो आप मुझे comment box में comment कर दीजिएगा, तो मिलते हैं next video में, thank you